So welcome to our YouTube channel. तो चलिए हरियाणा जीके के कुछ और लेक्चर्स देखते हैं, बहुत हेल्पफुल रहेंगे आपके एचएसएससी और एचसीएस के पेपर के लिए। तो आज हम जो जिला करेंगे वो है महेंद्रगढ़। पहली बात, अगर आप हरियाणा का मैप देखो तो यहाँ पर आपको कुछ ज़िले दिखते हैं, लगभग 22 ज़िले हैं। तो उन ज़िलों को कुछ मंडलों में डिवाइड किया गया है, यानी हर एक मंडल में कुछ पर्टिकुलर ज़िले हैं। तो ऐसे ही एक मंडल है यहाँ पर, ये वाला, कौन सा? गुड़गांव मंडल, जिसमें गुड़गांव, रेवाड़ी और महेंद्रगढ़। तो आज जो हम करने जा रहे हैं वो है महेंद्रगढ़ जिला। अब एक बात और समझिए, महेंद्रगढ़ जिला हरियाणा के किस हिस्से में लाई करता है? दक्षिण हिस्से में। भाई ये पूर्व, ये पश्चिम, ये उत्तर और ये दक्षिण। तो महेंद्रगढ़ दक्षिण हिस्से में लाई करता है। एक और बात, किस जगह से महेंद्रगढ़ की बाउंड्री टच करती है? ये इधर जो राज्य है यह है राजस्थान। अगर आपको पता हो हरियाणा के मैप पे, इधर राजस्थान है, ऊपर की साइड पंजाब है, यहाँ पर यूपी है इस साइड पे, और यहाँ पर क्या है हमारा हिमाचल प्रदेश, और इधर कहते हैं उत्तराखंड भी लाई करता है। ठीक है, तो ये पांच राज्य हैं, उनमें से एक क्या है? राजस्थान। तो इस वाली बाउंड्री पे सारा क्या है हमारा राजस्थान है। तो एक बार और ध्यान, ध्यान दीजिए यहाँ से, ये रेगिस्तानी इलाका है सारा, तो इधर भी काफ़ी रेतीला मैदान है, ये सारा रेता, रेतीला मैदान का इलाका है इस साइड वाला। और इधर हमारी क्या है, यमुना नदी है, ऐसे जा रही है। तो यमुना नदी बाउंड्री बना रही है हरियाणा और यूपी की। इधर हमारा सारा रेतीला मैदान है। एक नदी जाती है घग्गर नदी, तो घग्गर यहाँ से चल के इस साइड की बाउंड्री बना रही है। तो ये हरियाणा के आसपास की बाउंड्रीज हमने देखी, और आज जो हम जिला कर रहे हैं वो है महेंद्रगढ़ जिला। अब आपने देख लिया महेंद्रगढ़ लगभग राजस्थान के पास में लाई करता है। अब पहले मैं आपको कुछ शहर बता दूं जो महेंद्रगढ़ में लाई करते हैं। ये मैंने इसका डिटेल मैप बनाया महेंद्रगढ़ का। पहली बात, सबसे मेन जो यहाँ पर है ये है महेंद्रगढ़ ऊपर की साइड। अगर आप नीचे जाओगे राजस्थान साइड तो यहाँ पर आएगा नारनौल। तो ये दो मेन शहर हो गए। अब एक बात ध्यान दीजिए, हरियाणा के अंदर केवल एक ज़िला यही ऐसा है जिसका नाम है महेंद्रगढ़, लेकिन इसका जो हेडक्वार्टर है वो महेंद्रगढ़ नहीं है, इसका हेडक्वार्टर है क्या? नारनौल। तो एक ऐसा ज़िला जिसका हेडक्वार्टर वो नाम नहीं है जो ज़िले का नाम है, बल्कि कोई और नाम है, कौन सा? नारनौल। यानी इस ज़िले का जो हेडक्वार्टर है वो नारनौल में लाई करता है, ना कि महेंद्रगढ़ में। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है यहाँ पर। एक बात है, हरियाणा बना था एक नवंबर 1966। तो जो हरियाणा बना था उस समय पर सात ज़िले बने थे हरियाणा में, सात ज़िले। तो उनमें से एक ज़िला कौन सा बना था? महेंद्रगढ़। यानी महेंद्रगढ़ जो ज़िला है वो शुरुआत से ही है।
अब अगली बात, महेंद्रगढ़ का जो पुराना नाम है उसको कहते हैं कानोड़। अब कानोड़ क्यों कहते हैं? इस वाले इलाके में एक ब्राह्मण, ब्राह्मण प्रजाति थी, उसको कानोडिया कहते थे। तो उन ब्राह्मणों के नाम पे ही इस इलाकों को क्या कहने लगे हम? कानोड़। तो अगर पूछा जाए हरियाणा जीके में कि कानोड़ किस जिले का दूसरा नाम है, तो आंसर आएगा हमारा महेंद्रगढ़। अब हम कुछ और लोकेशन देखते हैं। पहले मैंने बताया आपको महेंद्रगढ़ यहाँ पर है एक शहर, दूसरा नारनौल यहाँ पर है जो कि हेडक्वार्टर है इस जिले का, फिर एक है अटेली, अटेली इस साइड है, और इधर क्या है हमारा कनिका खास। तो यही कुछ यहाँ पर आसपास शहर है। और जो लास्ट शहर है, ये मैंने आपको चार बता दिए, ये लगभग एक पैरेललोग्राम के अंदर लाई करते हैं, ठीक है। और जो पांचवा शहर है वो है सतनाली। तो ये हमने पांच मेन सिटीज़ देख ली। तो अगर क्वेश्चन कभी भी आए हरियाणा जीके में सतनाली किस जिले में है, तो आप कहोगे महेंद्रगढ़ जिला, या फिर कनिका खास किधर है, वो भी महेंद्रगढ़, नारनौल कहाँ पर है, वो भी महेंद्रगढ़। तो ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं पहले कि कौन से ज़िले में कौन से कौन से शहर है, तो आपको पता होना चाहिए। अब अगली बात, जब आप सतनाली से महेंद्रगढ़ की साइड जाते हो तो यहाँ पर एक किला आता है, उसको कहते हैं हम माधोगढ़ का किला। तो ये भी पूछा जा सकता है माधोगढ़ का किला किस जिले में है, तो आप याद कर लीजिए महेंद्रगढ़ से जब आप सतनाली जा रहे हो तो माधोगढ़ का किला आएगा। ये एक राजा हुए हैं माधो सिंह, तो उन्होंने बनवाया था। अब एक जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है वो आप एक बात सुनिए पहले, जो महेंद्रगढ़ जिले में मेन जगहें हैं वो महेंद्रगढ़ के अंदर नहीं है, अपितु कहाँ पर है, नारनौल के अंदर। यानी नारनौल के आसपास ही आपको सारी इंपॉर्टेंट लोकेशंस मिलेगी। अब जैसे देखिए एक क्वेश्चन आता है, ढोसी की पहाड़ी किस जिले में है, तो यहाँ ढोसी की पहाड़ी यहाँ पर लाई करती है जो कि नारनौल के पश्चिम में है। थोड़ी सी दूर नारनौल के अगर पश्चिम में आप राजस्थान की साइड मूव करोगे, इधर राजस्थान है, मैंने आपको मैप पे बताया अभी कि महेंद्रगढ़ की इस साइड राजस्थान है, तो यहीं पे नारनौल है, यहाँ पे महेंद्रगढ़ है। तो अगर आप नारनौल से राजस्थान की साइड जाओगे तो आपको एक पहाड़ दिखेंगे, उनको कहते हैं ढोसी का पहाड़ या ढोसी की पहाड़ी। तो ये इसकी इंपॉर्टेंट खासियत क्या है कि ढोसी की पहाड़ी हरियाणा के अंदर अरावली पर्वतों की सबसे ऊंची पहाड़ी है हरियाणा के अंदर, और इसकी हाइट कितनी है, छः सौ बावन मीटर। अब पहले मैंने आपको कहा अरावली की पहाड़ियाँ, तो वो समझिए पहले। अब देखिए मैं आपको डिटेल मैप ऑफ इंडिया दिखाता हूँ। यहाँ पर कुछ अपना हरियाणा है, इधर राजस्थान है, ठीक है, और इधर क्या है, गुजरात। तो अरावली की पर्वत श्रृंखला श्रृंखलाएं ऐसे है, ऐसे फैली हुई है, यानी ये गुजरात से शुरू होती है और कहाँ तक, दिल्ली तक जाती है। तो उन अरावली का जो हिस्सा हरियाणा के अंदर लाई करता है वो हरियाणा के दक्षिण हिस्से में क्या लाई, लाई करता है, अरावली है। अब इसको इस मैप पे भी देख लीजिए आप, हरियाणा के मैप पे, ये हरियाणा का क्या है, दक्षिण छोर है। तो इस सारे हिस्से पे अरावली की पहाड़ियाँ है। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है अरावली की पहाड़ियाँ हरियाणा के किस हिस्से में है, तो दक्षिण हिस्से में है। तो ये तो कि अरावली की पर्वत। अब अरावली की पर्वत है जो उनका नाम हर एक राज्य में अलग है। इनको गुजरात के अंदर पालमपुर हिल्स कहते हैं, इनको राजस्थान के अंदर दर्जा हिल्स कहते हैं, अरावली की पहाड़ियों को। और हरियाणा के अंदर जो महेंद्रगढ़ के है, महेंद्रगढ़ के अंदर एक पहाड़ी है, उसको कहते हैं ढोसी की पहाड़ी। तो यही बात आपको यहाँ से समझनी थी। हरियाणा के अंदर अरावली पर्वतों में जो सबसे ऊंची पहाड़ी है वो है ढोसी की पहाड़ी, जिसकी हाइट है हमारी छः सौ बावन मीटर। अब एक बात, क्या ये अरावली पर्वत की सबसे ऊंची पहाड़ी है? नहीं, अरावली पर्वत की जो सबसे ऊंची पहाड़ी है वो राजस्थान में है और उसका नाम क्या है? गुरु शिखर, जिसकी हाइट है 1722 मीटर। अब अगली बात, जो गुरु शिखर है वो अरावली पर्वतों की सबसे ऊंची चोटी है और ये लाई कहाँ पर करती है? ये लाइट कर, लाई करती है माउंट आबू। अब माउंट आबू को राजस्थान का शिमला कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी है, राजस्थान का शिमला कौन है? माउंट आबू। क्यों है? क्योंकि इतनी हाइट पे टेम्परेचर बहुत कम होता है। जैसे जैसे आप ऊपर जाते हो तो टेम्परेचर घटना शुरू हो जाता है, यानी ठंड बढ़नी शुरू हो जाती है। तो इस माउंट आबू में, इस पहाड़ी के ऊपर काफ़ी ठंड है, इसलिए इसको माउंट आबू को राजस्थान का शिमला कहा जाता है। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये बातें पता लगी होगी। तो मेन बात जो हमें हरियाणा जीके के प्रोस्पेक्टिव से समझनी है वो है कि अरावली पर्वत इधर है जो यहाँ पर इस हिस्से में है, उसका एक पहाड़ी है ढोसी की पहाड़ी जो यहाँ पर है। तो क्वेश्चन इतना आएगा, ढोसी की पहाड़ी किस जिले में है? तो वो महेंद्रगढ़ जिले में यहाँ पर लाई करती है, छः सौ बावन मीटर की है। अब एक और क्वेश्चन है कि ढोसी की पहाड़ियों का दूसरा नाम क्या है? तो इनको कहते हैं आर्चित पर्वत। याद कर लीजिए, आर्चित पर्वत ढोसी की पहाड़ी का दूसरा नाम है। इतनी बात समझ के अब चलो कुछ आगे चलते हैं। अब हम आते हैं, मैंने कहा आपको कि मेन जो जगह है वो नारनौल के ऊपर है। अब नारनौल के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। नारनौल की अगर आप संधि करोगे, इसका पुराना नाम देखोगे तो यहाँ कहते हैं इसको नहारनौल। पहले इसका नाम था नहारनौल, समय के साथ इसका नाम बदल के क्या हो गया, नारनौल। अब नहारनौल का मतलब क्या होता है? नहार होता है शेर, तो ये था सिंहों का डहर। तो अगर हरियाणा जीके में पूछे कि सिंहों का डहर किस जिले को कहा जाता है या किस जिले में सिंहों का डहर है, तो नारनौल को ही सिंहों का डहर कहते हैं। और ये कहाँ पर है? महेंद्रगढ़ जिले में है। सिंहों का डहर क्या है कि इस इलाके में पुराने समय में जंगल ही जंगल थे और यहाँ पर शेर घूमा करते थे। डहर यानी जहाँ शेर घूमते हैं, तो इसलिए इस इलाके में सारे में शेर घूमा करते थे और इसलिए इसको क्या कहते थे? सिंहों का डहर। इसलिए इसका नाम पड़ा था नारनौल और नारनौल के बाद पड़ गया इसका नाम नारनौल। अब अगली बात है, यही बात मैंने यहाँ पर लिखी है, फिर शहर बसाया गया। इसका जो दूसरा नाम है नारनौल का वो है नंदीग्राम। तो ये इसके दो निकनेम हो गए। और जब मैं अभी अभी आपको बताया कि ढोसी की पहाड़ी यहाँ पर है नारनौल के पास, एक और क्वेश्चन आता है कि च्यवन ऋषि किस पहाड़ी पर रहते थे? अब जिस ऋषि ने च्यवनप्राश बनाया उसका नाम था महर्षि च्यवन। तो महर्षि जो च्यवन थे वो ढोसी की पहाड़ी पर ही इस साइड पर रहते थे, तो उनकी तपोस्थली थी ढोसी की पहाड़ी। तो ये क्वेश्चन आ जाता है महर्षि च्यवन का किस जिले से संबंध है? तो महेंद्रगढ़ जिले से उस, उनका संबंध है। तो इतनी बातें हमने देखी नारनौल के बारे में, और काफ़ी सारी बातें हैं वो भी आगे करते जाएंगे। अब एक बात देख लीजिए, कि जो नारनौल का बाजार है उसका उल्लेख कहाँ पर मिलता है आपको? बाबर हुआ है, मुगल शासक बाबर, जो पहला मुगल शासक था वो बाबर था। उसकी एक ऑटो, ऑटोबायोग्राफी थी, कौन सी? बाबरनामा। जो बाबरनामा थी वो बाबर ने खुद लिखी थी, लेकिन उस ऑटोबायोग्राफी को, बाबरनामा को बाद में अब्दुल रहीम खाने खाने एक दूसरी भाषा में लिखा और उसको कहा गया तुजुक ए बाबरी। जो बाबरनामा थी वो तुर्किश भाषा में थी और जो तुजुक ए बाबरी थी वो पर्शियन भाषा में थी। पर्शियन भाषा मुगल काल की सबसे मेन भाषा है। तो जब अकबर का काल आया और अकबर का एक नौ रतन था, कौन? अब्दुल रहीम खाने का, उसने बाबरनामा को जो कि टर्किश भाषा में थी उसको बदल दिया पर्शियन भाषा में। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है, तुजुक ए बाबरी किसने लिखी? तो अब्दुल रहीम खाने का। तो इस तुजुक ए बाबरी में ही ये वर्णन है कि जो नारनौल का बाजार है उसको क्या कहते थे? गुदड़ी। तो ये आ सकता है कि नारनौल के बाजार को क्या कहा जाता था? गुदड़ी। ठीक है, और इसमें उल्लेख है कि कपास की एक बहुत बड़ी मंदिर यहाँ पर क्या थी? मंडी थी। ठीक है, अब नारनौल से रिलेटेड हम इस जिले से रिलेटेड कुछ हिस्ट्री देख लेते हैं। अब एक बात और याद कर लीजिए, मैंने बताया आपको महर्षि च्यवन ऋषि यहाँ पर रहे हैं, ठीक है, महर्षि च्यवन यहाँ पर रहे हैं। तो ऐसे एक और बाबा हुए हमारे बाबा रामदेव, जो आज के समय में बाबा है। तो इनका भी जन्म कहाँ हुआ था? महेंद्रगढ़ जिले में हुआ था। ठीक है, अब अगली बात देखिए, जो इसका कुछ हिस्ट्री देखते हैं, इस जिले की कुछ हिस्ट्री देखते हैं हम। हिस्ट्री इस प्रकार के, बारहवीं शताब्दी में राजपूत राजा यहाँ पर रहते थे इस, इस इलाके में। और राजपूत कौन था हमारा? अनंगपाल तोमर। तो अनंगपाल तोमर जी यहाँ पर रहा करते थे, इस जगह पर राज किया करते थे। तो शुरुआत यहाँ से होती है, लेकिन फिर क्या होता है, 1230 के अंदर मुस्लिम साम्राज्य का यहाँ स्थापना हो जाती है। और जो पहला पर्सन आता है मुस्लिम, वो कौन होता है? संत हजरत तुर्कमान। तो नारनौल में मुस्लिम अधीन हो गया, नारनौल मुस्लिम अधीन हो जाता है किसके कार्यकाल में? हजरत तुर्कमान, ये संत हुए एक 1230 में। तो अगर पूछ ले जाए कि पीर तुर्कमान कहाँ पर है, तो जहाँ पर इन संत की जो दरगाह बनाई गई है उसको क्या कहा गया? पीर तुर्कमान। तो पीर तुर्कमान नारनौल के अंदर है, महेंद्रगढ़ जिले में। तो आप समझ गए यहाँ पर मुस्लिम साम्राज्य शुरू हो जाता है। फिर इसके बाद क्या होता है, लगभग लगभग पंद्रहवीं शताब्दी में, यानी 200 साल बाद लगभग क्या होता है, इब्राहिम खान का यहाँ पर राज आता है। अब एक बार समझ लीजिए इब्राहिम खान कौन है। आपने सुना होगा कि बाबर का बेटा था हुमायूं, और हुमायूं को एक आदमी ने हरा दिया था, उसका नाम था शेर शाह सूरी। हुमायूं को जब शेर शाह सूरी ने हरा दिया तो हुमायूं भारत छोड़ के भाग गया था ईरान में। तो उस समय पर शहंशाह कौन बन गया था पूरे भारत का? शेर शाह। तो शेर शाह सूरी के ही दादाजी थे, उनका नाम क्या था? इब्राहिम खान। यानी शेर शाह सूरी का ताल्लुक महेंद्रगढ़ जिले से है, और जो उनके दादा भी थे वो भी कहाँ के थे? महेंद्रगढ़ के। तो जो इब्राहिम खान है वो इनके दादाजी थे शेर शाह सूरी के। तो उनका जो इब्राहिम खान का मकबरा है, अब जहाँ पर व्यक्ति रहता है वहीं पर उसकी मृत्यु हुई होगी, तो उनका मकबरा भी कहाँ है हमारा? नारनौल के अंदर है, यानी महेंद्रगढ़ जिले में। तो यहाँ से कुछ क्वेश्चन निकल के आते हैं। एक बात, कि नारनौल का एक और नाम है, इसको कहा जाता है शेर शाह की भूमि। अब मैंने बताया आपको शेर शाह सूरी है जो, जिनके बाबा जी कौन थे? इब्राहिम खान। तो शेर शाह जो सूरी का भी जन्म कहाँ हुआ था हमारा? नारनौल के अंदर हुआ था। और इसलिए ही नारनौल को कहा जाता है हमारा शेर शाह की भूमि, जन्मभूमि। और ये जो टाइटल था शेर शाह की भूमि, ये किसने दिया था? अंग्रेजी जो इतिहासकार है उसका नाम था विंसेंट स्मिथ। तो विंसेंट स्मिथ ने कहा था कि ये शेर शाह की भूमि है। अब अगली बातें कुछ देखिए, ये हम पहुंच गए पंद्रहवीं शताब्दी पे, ठीक है। अब शेर शाह सूरी वही था जिसने नेशनल हाईवे वन बनवाया था, ये बात भी आप याद कर लीजिए, जिसको ग्रैंड ट्रंक रोड कहते हैं, जो कि आपने अगर देखा हो तो हरियाणा के अंदर इधर अंबाला जिले से शुरू होते हुए, ठीक है, अंबाला से शुरू होते कुरुक्षेत्र से आते हुए ऐसे दिल्ली तक जाता है जो, उसको नेशनल हाईवे वन कहते हैं। तो ये किसने बनवाया था नेशनल हाईवे वन? ये शेर शाह सूरी ने ही बनवाया था, सूरी डायनेस्टी के संस्थापक थे, ठीक है। फिर क्या होता है, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत का दूसरा युद्ध होता है। पानीपत के तीन युद्ध हुए हैं, पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छप्पन और सत्रह सौ इकसठ। तो जो पंद्रह सौ छप्पन में दूसरा युद्ध होता है पानीपत का, वो होता है किस किस के बीच में? हमारे अकबर के बीच में और हेमू के बीच में। अकबर और हेमू, हेमू हेमचंद्र जिसको कहते हैं, हेमू आखिरी हिंदू शासक था भारत का। तो हेमू को हराने में अकबर की मदद की थी किसने? शाह कुली खान ने। और शाह कुली खान ने जब मदद कर दी अकबर की इस हेमू को पकड़ने में, तो अकबर खुश हो गया किससे? शाह कुली खान से, और उसको गिफ्ट के तौर पे नारनौल का हेड बना दिया। किसको? शाह कुली खान को, पंद्रह सौ छप्पन में। तो फिर शाह कुली खान का अगर आए, शाह कुली खान का मकबरा कहाँ है? यहीं पे इसकी मृत्यु हुई, तो वो भी कहाँ है हमारा? नारनौल के अंदर है। अगली बात, शाह कुली खान ने पंद्रह सौ इक्यानवे में एक महल बनवाया वहाँ पर जिसका नाम था जल महल। तो ये पूछा जा सकता है जल महल किसके द्वारा बनवाया गया? तो ये शाह कुली खान के द्वारा बनवाया गया। कहाँ पर बनवाया गया? हमारा नारनौल के अंदर। तो ऐसे एक जल महल बनवाया इसने और एक आराम एक कौसर बाग, यानी जहाँ पर आराम फरमाया जाएगा। तो इसने एक ऐसे मान लीजिए नहाने के लिए एक जगह बनवाई जल महल, और फिर एक आराम फरमाने के लिए एक जगह बनवाई। किसने? शाह कुली खान। तो ये सारी बातें थी किसके? अकबर के काल तक आ चुके हैं। अब अकबर के समय से ही कुछ बात और रिलेटेड है, वो क्या है कि अकबर ने सिक्के ढालने की तक्षशिला तकशाल बनाई थी, यानी सिक्के कैसे ढाले जाएंगे, कैसे सिक्के बनाए जाएंगे, वो अकबर ने बनवाई थी। कहाँ पर? हमारे महेंद्रगढ़ जिले में। अब अगली बात एक और आती है जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि राय मुकुंद दास का छत्ता कहाँ पर है या फिर बीरबल का छत्ता कहाँ पर है। देखिए अकबर का नौ रतन में से एक रतन कौन था? बीरबल था, ठीक है, इसका एडवाइजर था। तो बीरबल का छत्ता क्यों कहा जाता है कि इस जगह पर बीरबल आया जाया करते थे। तो ये भी कहाँ है? हमारी नारनौल के अंदर है। एक्चुअली क्या था, अकबर के बाद आता है जहांगीर और जहांगीर के बाद आता है शाहजहाँ। तो शाहजहाँ के कार्यकाल में एक बंदा हुआ है जो नारनौल का दीवान था, उसका नाम था राय मुकुंद दास। तो पहले तो अकबर के समय में बीरबल इस जगह पर आया करता था और बाद में राय मुकुंद दास इस जगह पर आया करता था। तो इस जगह को राय मुकुंद दास का छत्ता या फिर बीरबल का छत्ता भी कहा जाता है। तो ये सारी बातें होगी किसकी, नारनौल के अंदर क्या क्या हिस्ट्री रही है उसकी शुरुआत से और जगहें कौन सी कौन सी थी। ठीक है भाई, अब एक बात और देख लीजिए, इसका नाम महेंद्रगढ़ का महेंद्रगढ़ क्यों पड़ा। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद महेंद्र जो नारनौल है उस पर पटियाला के राजा का राज हो जाता है, जिसका नाम था नरेंद्र सिंह। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई थी अंग्रेजों के खिलाफ, जो कि मेरठ से शुरू होती। ये क्वेश्चन आता है कि कहाँ से क्रांति शुरू हुई थी, मेरठ से शुरू हुई थी भारत में, और हरियाणा के अंदर अंबाला से शुरू हुई थी ये क्रांति। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट। और जब इस क्रांति के बाद पटियाला के राजा को यहाँ का हेड बना दिया गया नरेंद्र सिंह को, तो उसका बेटा हुआ है महेंद्र सिंह। तो महेंद्र सिंह के नाम पे ही उसने इस जगह का नाम क्या रख दिया, महेंद्रगढ़। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये सारी बातें समझ में आई होगी। अब एक और होता है कि पंद्रह में एक स, एक पंथ की शुरुआत हुई थी जिसको कहते हैं सतनामी पंथ। तो ये किसने करी थी, सतनामी पंथ था जो, ये शुरुआत करी थी वीरभान ने। तो ये भी क्वेश्चन आता है कि सतनामी पंथ की शुरुआत किसके द्वारा की गई, वीरभान के द्वारा। वीरभान के गुरु थे कौन, उदयदास। तो जो वीरभान ने इस पंथ की शुरुआत की, तो वीरभान कुछ कविताएं लिखते थे, काव्य ग्रंथ लिखते थे। तो ऐसा भी पूछा जा सकता है वीरभान के द्वारा लिखे गए काव्य ग्रंथ कौन से है, तो उनका नाम क्या है, साहिब। साहिब काव्य ग्रंथ है किसके द्वारा, वीरभान के द्वारा। अब एक बात है, सतनामी विद्रोह क्या था, औरंगजेब के काल में लास्ट में जो लास्ट मुगल शासक है 1707 में औरंगजेब, उसने अपने मुगल काल में इन सतनामियों के मंदिरों को नष्ट करवाया। तो फिर औरंगजेब के खिलाफ ये खड़े हो जाते हैं और उसको कहते हैं सतनामी विद्रोह। ठीक है, और जो सतनामी पंथ था उसकी शुरुआत हुई थी पंद्रह में। तो ये सारी बातें हमने नारनौल से रिलेटेड और कुछ जो पंथ वहाँ पे शुरू हुए उससे रिलेटेड हमने कर लिए। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक और बात है, शेर शाह सूरी का जन्म सत्रह चौदह सौ छियासी में हुआ था, कहाँ पर, नारनौल के अंदर। ये सारी बातें हमने देख लिया, एक बार आप इन्हें दोहराइए, याद कीजिए। ठीक है, अब कुछ और बातें कर लेते हैं नारनौल के बारे में ही। मैंने कहा ना सारी चीज़ें नारनौल में है मेन। नारनौल को ही तालाबों और बावड़ियों का नगर कहा जाता है। ठीक है, काफ़ी सारे तालाब और बावड़िया है। बावड़िया क्या होती है, इस तरीके से पानी का कुंड होता है जिसमें आप नीचे जाकर नहाकर वापस ऊपर आ सकते हो, तो इनको ही बावड़िया कहते हैं। ऐसी ऐसी चौदह बावड़िया कहाँ पर है, हमारी नारनौल के अंदर है, इसलिए इसको तालाब और बावड़ियों का नगर कहते हैं। तालाब देखा जाए तो एक तालाब का नाम है चंद्रकूप तालाब, तो चंद्रकूप तालाब हमारा नारनौल के अंदर ही है।
तो जो बावड़िया है, बावड़ियों में से सबसे इंपॉर्टेंट जो बा-, बावड़ी है उसको कहते हैं मिर्ज़ा अली जान की बावड़ी। एक आदमी हुआ है मिर्ज़ा अली जान, तो इसके द्वारा एक बावड़ी बनाई गई थी जिसका दूसरा नाम है तख्त वाली बावड़ी। यानी वो कुछ बावड़ी होगी इस तरीके से और उसके ऊपर एक तख्त नुमा शेप ऐसे, जैसे तख्त के चार पा-, पावे होते हैं, तो इस तरीके से एक शेप का ऊपर स्ट्रक्चर बना हुआ है, तो इसलिए इसको कहते हैं तख्त वाली बावड़ी। तो इसके किसके द्वारा बनाई गई? मिर्ज़ा अली जान की, अली, अली जान के द्वारा बनाई गई, इसलिए, इसलिए इसको मिर्ज़ा अली जान की बावड़ी भी कहा जाता है। तो पूछा जा सकता है ये किस जिले में है, ठीक है। और भारत का सबसे बड़ा प्लास्टिक पार्क भी कहाँ बना है हमारा? नारनौल के अंदर बना है। अब कुछ पीर की बात किया जाए तो नारनौल के अंदर कुछ पीर हुए हैं। कौन सा? हमजा पीर और एक निमजा। तो आप इसको याद कर सकते हो, राइम कर रहा है हमजा निमजा। तो हमजा निमजा भी कहाँ पर है हमारे? नारनौल के अंदर है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कुछ और। नारनौल के अंदर एक जगह है जिसको कहते हैं चोर गुम्बद। अब क्या हुआ था, फिरोज शाह तुगलक के समय पर जमाल खान ने ये जगह बनवाई थी, एक कोई ठहरने की जगह थी, लेकिन समय के साथ क्या होता है, बाद में चोर यहाँ पर छुपने लगे आके, चोरी की और इस जगह पर छुपने लगे आके, तो इसलिए इस जगह का नाम रख दिया जाता है फिर क्या, चोर गुम्बद। और इसी चोर गुम्बद को नारनौल का साइन बोर्ड कहा जाता है। तो अगर क्वेश्चन आए which thing और structure is known as the sign board of Nar-, Narnaul, तो it is चोर गुम्बद, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर चोर छुपते थे। अब एक और बात देख लीजिए कि हवाई चप्पल महेंद्रगढ़ में सबसे ज़्यादा बनती है, हरियाणा के अंदर हवाई चप्पल महेंद्रगढ़ में बनती है, ठीक है। एक बात मैं आपको बताना भूल गया कि जो महेंद्रगढ़ नारनौल है इसको खनिजों का शहर भी कहा जाता है, खनिजों का शहर, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे खनिज पाए जाते हैं, टीन, आपका स-, आ, स्लेट पत्थर, नारनौल के अंदर काफ़ी संपूर्ण मात्रा में स्लेट पत्थर पाया जाता है। अब ये देख लेते हैं, कुछ फैक्ट देख लेते हैं हम, आ, क्या क्या रिलेटेड है यहाँ से। जैसे कि पहली इंपॉर्टेंट बात, हरियाणा के अंदर ये केवल एक ऐसा राज्य है, एक ऐसा जिला है हरियाणा के अंदर जहां पर कोई नेशनल हाईवे नहीं है। National highway national highway authority of India के द्वारा डिक्लेयर करे जाते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग। तो महेंद्रगढ़ जिले के अंदर कोई भी राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं है, पहली इंपॉर्टेंट बात तो ये हो गई। एक हवाई चप्पल सबसे ज़्यादा महेंद्रगढ़ में है। अगली बात, एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय जंतपाली गांव में है, जिसको कहते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा। तो अगर क्वेश्चन आए सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा कहाँ है, तो वो हमारे जंतपाली गांव महेंद्रगढ़ में है। एक बात और समझिए, ये केंद्रीय विश्वविद्यालय क्या है, केंद्र के द्वारा कुछ विश्वविद्यालय घोषित किया जाता है, किसके अंडर, द यूनिवर्सिटी एक्ट 2009। तो यूनिवर्सिटी एक्ट 2009 के अंडर कुछ पूरे भारत में कुछ केंद्रीय विश्वविद्यालय खोले गए हैं। तो हरियाणा के अंदर एकमात्र जो केंद्रीय विश्वविद्यालय है वो जंतपाली गांव में है, जिसको कहते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा। यानी पूरे हरियाणा में सेंटर की एक यूनिवर्सिटी खोली गई है जिसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा कहते हैं। अगली बात, अगर क्वेश्चन आए सरसों के उत्पादन में सबसे ऊपर कौन है, तो सरसों के उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है हमारा, महेंद्रगढ़ के अंदर ही होता है।
ठीक है, इतनी बात समझ ली। अब मैंने आपको बताया ये खनिजों का शहर है। मैंने आपको अभी जब मैप की शुरुआत करवाई थी तो बताया था कि यहाँ पर क्या लाई करता है इस साइड, अटेली। यहाँ पर अटेली लाई करता है। हमने देख लिया नारनौल के बारे में बहुत सारी चीज़ें देखी, महेंद्रगढ़ के बारे में देख ली, हमने देख लिया इस पे यहाँ माधोगढ़ किला पड़ता है। जो अटेली है, अटेली के बारे में क्या खास बात है, अटेली में हमारा एक तो है अनाज मंडी, प्रमुख अनाज मंडी, और एक है स्लेट पत्थर सबसे ज़्यादा यहाँ पर मिलता है। ठीक है, तो ये सारी बातें हमने कवर की। और एक और बात, सरसों सबसे ज़्यादा कहाँ पर हरियाणा में उगती है, अभी बताया मैंने आपको महेंद्रगढ़ में, और इसके साथ साथ बाजरा भी काफ़ी परमा काफ़ी मात्रा में यहाँ पर उगता है। अब कुछ मंदिर देख लीजिए, कुछ फेमस मंदिर है। एक बात बता दूं, जैसे ही आपके दिमाग में महेंद्रगढ़ आए तो एक बात याद करना, इस जिले के, इस जिले के अंदर मैक्सिमम जो मंदिर है वो शिव जी से रिलेटेड है। कैसे? एक नाम है शिव मंदिर, यह है बागोत में। शिव मंदिर बागोत गांव में है और ये कनिका और दादरी के मार्ग पर है। और इस शिव मंदिर का दूसरा नाम है बागेश्वर मंदिर। ये नाम दिया था राजा दिलीप ने। ठीक है, राजा दिलीप कौन थे? इक्ष्वाकु वंश हुआ एक, राजा इक्ष्वाकु हुए हैं, ठीक है, महाभारत काल में। उस वंश के ही आगे एक राजा होते हैं राजा दिलीप। तो राजा दिलीप ने एक मंदिर बनवाया था बागोत गांव में, जिसका नाम क्या रख दिया उसने, बागेश्वर मंदिर, जो कि कनिका और दादरी मार्ग पे। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ी देर में। तो जो और मंदिर है वो है बाबा रामेश्वरम धाम। अब जो रामेश्वरम धाम है आपको लगेगा राम जी के बारे में है, लेकिन नहीं, ये भी एक शिव मंदिर है। यहाँ पर 10 फीट की शिवलिंग है। 10 फीट देख लीजिए आप, इंसान एक 6 फीट क्या होता है लंबा सा, बड़ा सा बड़ा, और 10 फीट देख लीजिए आप कितना होता है। एक जितनी हाइट हमारी कमरे की होती है लगभग लगभग उतना, उतनी बड़ी एक शिवलिंग है यहाँ पर। कहाँ पे? बाबा रामेश्वर धाम में। इसका बाबा रामेश्वर धाम क्यों पड़ा नाम? क्योंकि एक व्यक्ति था रामेश्वरम नाम से, तो उसने ही ये धाम बनवाया था। लेकिन ये धाम है किसके लिए? शिव जी के लिए। कहाँ पर है? वामनवास गांव में। रामनवमी के दिन यहाँ पर एक मेला लगता है। ठीक है, इतनी बातें आपको जाननी है। तो शिव से रिलेटेड ये दो मंदिर हो गए। एक और यहाँ पर क्या है, भोलेगिरी आश्रम। तो भगवान शिव को भोले भी कहते हैं, तो आप याद कर सकते हो शिव जी से रिलेटेड कई सारी जगह है। रामेश्वरम धाम एक, हमारा भोलेगिरी आश्रम और एक शिव मंदिर बागोत। ठीक है, अब शिव जी की वाइफ थी कौन? पार्वती। तो पार्वती का ही एक रूप हुआ है चामुंडा देवी। तो शिव जी की वाइफ भी यहाँ पर आ चुकी है। तो सभी धर्मों के लोग, धर्मों और संप्रदायों की एकता का प्रतीक कौन सा है हमारा? चामुंडी, चामुंडा देवी का मंदिर। ये राक्षसों का संहार करती थी चामुंडा देवी। तो इसका निर्माण किसने करवाया था? राजा नूर, नूरकरण, बीकानेर के राजा हुए। अभी मैंने आपको बताया था कि राजस्थान यहीं पर लाई करता है, तो यहीं पे बीकानेर लाई करता है। तो बीकानेर का एक राजा था नूरकरण, तो उसने क्या बनवाया था हमारा ये चामुंडा देवी का मंदिर। तो याद कर लीजिए, शिव से रिलेटेड हो गए शिव मंदिर, बाबा रामेश्वर और भोलेगिरी आश्रम, और उनकी वाइफ पार्वती के जो दूसरा रूप था चामुंडा देवी का मंदिर। इतनी बातें आप याद कर लीजिए। अब एक ऋषि हुए हैं पिप्पलाद ऋषि। तो ऋषियों के बारे में देखा जाए, पहला हमने करा था कौन सा हमारा? च्यवन ऋषि। ठीक है, च्यवन ऋषि हो गया। एक बाबा रामदेव, और तीसरा कौन हमारा? पिपलाद ऋषि। तो पिपलाद ऋषि का आश्रम भी किस जगह पर है? हमारा नारनौल के अंदर है। ये इनको पिपलाद क्यों कहा जाता था? क्योंकि ये पीपल के फल खाकर ही जीवित रहते थे, तो इनका नाम क्या पड़ गया? पिपलाद ऋषि। इनका एक किस्सा शनिदेव से भी जुड़ा हुआ है। शनि ये कहते हैं, शनिदेव के इन शनिदेव इनसे डरते थे, मतलब ऐसी कुछ स्टोरी है। प्रॉपर स्टोरी मैं आपको कभी फिर बताऊंगा, पर याद कर लीजिए पिपलाद ऋषि जो है वो कहाँ पर है? हमारे महेंद्रगढ़ के अंदर है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मैंने अभी बताई थी आपको। तो नसीबपुर गांव में क्या हुआ था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों ने काफ़ी स्वतंत्रता सेनानियों को मार दिया था, तो इसी के लिए एक स्मारक बनाया गया है, शहीद स्मारक, कहाँ पर? नसीबपुर में। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, तो पूछ सकते हैं नसीबपुर कहाँ पर लाई करते हैं, तो महेंद्रगढ़ जिले में है नसीबपुर हमारा। तो ये सारी बातें हमने ट्राई की कवर करने की, काफ़ी सारी बातें हैं, तो आप इन सारी बातों को एक बार देखिए, याद कीजिए। अगर कोई दिक्कत हो फिर हम आपके साथ हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अकेडमी पे रेगुलर बैचेस चल रहे हैं, तो आप अकेडमी पे आकर भी रेगुलर बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। अभी एक टेन ए एम पे एक नया बैच खुला है और एच एस एस सी का भी लगातार हमारा बैच चल रहा है। तो visit academy near Kamani Chowk, Yamunanagar. अगर किसी को कांटेक्ट करना है तो नंबर दे देता हूँ मैं आपको, triple nine six zero seven five two double one या फिर नाइन थ्री तिरानवे पचपन बासठ ट्रिपल ज़ीरो एट। तो इनमें से आप दोनों नंबर पे किसी पे भी कॉल करके अपने डाउट पूछ सकते हो एडमिशन के regarding. So hope you like it. तो अपने दोस्तों को ये ज़रूर शेयर करिए और अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो मैं ऐसे ही काफ़ी सारे लेक्चर हरियाणा जीके के डालता रहूँगा। Thank you.